हेलो भाई लोग, कैसे हो आप? मैं रंजीत हूं और इस वीडियो में हम Xiaomi के Mi 6 के बारे में बात करेंगे जो चाइना में लॉन्च हुआ था 19 अप्रैल में। और ये जो नया Xiaomi Mi 6 है ये Mi 5 के बाद लॉन्च, जो Mi 5 last year launch हुआ था उसके बाद। और ये भी एक कॉम्पैक्ट साइज फ़ोन है। इसमें भी Xiaomi आजकल तो ट्रेंड है भाई बड़े बड़े स्क्रीन डालते जाओ फ़ोनों में, लेकिन Xiaomi ने वो नहीं किया। इसमें भी 5.15 इंच का स्क्रीन आएगा और काफ़ी रूमर्स आ रहे थे यार क्वाड एच डी स्क्रीन रहेगा ये वो वगैरह वगैरह, लेकिन इसमें जो स्क्रीन आ रहा है वो स्टिल जो है 1080p का पैनल है, लेकिन इसकी स्क्रीन ब्राइटनेस बहुत ज़्यादा है Xiaomi के अकॉर्डिंग। और टेक्निकली जो है ये इसकी जो ब्राइटनेस है 600 निट तक जा सकती है, जो काफ़ी ब्राइट है भाई उसका मतलब। और उसका मतलब अगर आप डायरेक्ट सनलाइट में भी इसे देखेंगे तो ईजिली विजिबल रहेगा। और लो ब्राइटनेस के हिसाब में भी Xiaomi बोल रहे थे कि इसकी लो ब्राइटनेस भी काफ़ी लो जा सकती है, जो है एक निट तक। तो रात में भी जब आप ब्राइटनेस काफ़ी इसकी लो करोगे तो जो है देखने में रहेगा। और देखने में जैसा आप देख सकते हैं स्क्रीनशॉट, ये फ़ोन जो है Xiaomi Mi 5 के जैसा ही है देखने में, लेकिन थोड़ा डिज़ाइन थोड़ा और कर्वी कर दिया गया है और पीछे जो है dual कैमरा दिया गया है। कैमरा के बारे में बाद में बात करते हैं, अभी आगे मूव करते हैं हम। और जो Xiaomi कह रहे थे कि ये भी एक स्प्लैश रेसिस्टेंट फ़ोन है, लेकिन मैं उनकी वेबसाइट हर जगह चेक करा हूँ, लेकिन कुछ आईपी सर्टिफिकेशन के बारे में नहीं बताया है। तो लगता है शायद नैनो कोटिंग लगा दी, जैसा मोटोरोला के फ़ोन्स जो काफ़ी रहते थे उनमें नैनो कोटिंग आ जाती थी, आ, तो लगता है वो है इसमें। और जब हम प्रोसेसर के बारे में बात करेंगे तो जो बढ़िया बात है भाई इसमें जो है Snapdragon का 835 प्रोसेसर आएगा, जो Qualcomm का फ्लैगशिप है और जो Samsung के Galaxy S8 जो यूएस में मिल रहा है उसके साथ आता है। तो हमें फ्लैगशिप प्रोसेसर मिल रहा है। और जो बढ़िया बात है यार, छः जी बी रैम आ रहा है, चिंदी हरकतें नहीं, चार जी बी देंगे ये तीन जी बी देंगे, छः जी बी रैम आएगा और हर मॉडल में छः जी बी रैम आएगा। यार बड़े बड़े कंपनी कुछ सीखो यार, सीखो। सो अच्छी बात है Snapdragon 835 और छः जी बी रैम हमें इसके साथ मिलेगा। सो जो परफॉर्मेंस है बढ़िया रहनी चाहिए, क्योंकि इसके साथ जो आता है जो जीपीयू है Adreno 540 जीपीयू है, और जैसा स्क्रीन का पैनल है सिर्फ 1080p है, तो यार गेमिंग वेमिंग में तो बढ़िया परफॉर्मेंस रहनी चाहिए, लैग वैग तो कुछ नहीं होना चाहिए। और जब हम बैटरी के बारे में बात करेंगे, जैसा आप देख सकते हो स्क्रीनशॉट पे, इसमें जो बैटरी दी गई है वो 3350 मिली एम्पियर की बैटरी दी गई है। और जो कॉम्बिनेशन है यार 5.115 इंच और जो Snapdragon 835 chipset है 10 नैनोमीटर आर्किटेक्चर पे, तो इसका मतलब मेरे हिसाब से बैटरी लाइफ तो बहुत ही अच्छी रहनी चाहिए ये फ़ोन में। और अब जब हम स्टोरेज के बारे में बात करेंगे, यहाँ पर भी चिंदी हरकतें नहीं की गई है, छः जी बी रैम जैसा मैंने कहा था, और जो मिनिमम स्टोरेज है वो रहेगा सिक्सटी फोर जी बी। सो ये भी एक अच्छी बात है। और एक और एक मॉडल भी रहेगा ये फ़ोन का 128 गीगाबाइट स्टोरेज का। सो दो रह गए। और एक और एक जो स्पेशल एडिशन है यार सिरामिक, पता नहीं उसके बारे में तो लिमिटेड ही रहता है, तो रेगुलर जो बेस वेरिएंट है वो सिक्सटी फोर जी बी स्टोरेज के साथ आएगा और छः जी बी रैम के साथ। और अब हम जब जो दूसरे पोर्ट्स हैं नीचे, अब जो इसमें है फास्ट चार्जिंग भी दी गई है और यूएसबी टाइप सी पोर्ट दिया गया है ये फ़ोन में। और अब हम बात करेंगे कैमरास की, क्योंकि कैमरा के बारे में यार Xiaomi ने अब इसमें डुअल कैमरा सेटअप दे दिया है। जैसा आप स्क्रीनशॉट पे देख सकते हो, दो कैमरा दिए गए हैं, 12 मेगापिक्सल के कैमरा हैं। लेकिन जो बढ़िया बात है यार इसमें, इसमें भी फोर एक्सिस स्टेबलाइजेशन दिया गया है। सो वीडियो स्टेबलाइजेशन रहेगा ये कैमरा में, सो बहुत ही बढ़िया बात है। हुआवे भी अपने जो थे ऑनर एट में डुअल कैमरा दिए थे, लेकिन उसमें कुछ स्टेबलाइजेशन था ही नहीं, इसलिए अगर आप वीडियो शूट करते थे वो फ़ोन्स के साथ काफ़ी शेकी आता था। लेकिन इसमें Xiaomi ने हमें फोर एक्सिस स्टेबलाइजेशन दिया गया है, सो क्वालिटी काफ़ी अच्छी रहनी चाहिए और फोर के वीडियो भी ये रिकॉर्ड करेगा रियर फेसिंग कैमरा से। और इसमें जो है जो दूसरा कैमरा है आईफोन के जैसे ही जो आईफोन सेवन प्लस में दिया गया है, टू एक्स जूम दिया गया है, सो आप जूम कर सकते हो आराम से आ, और आपको क्वालिटी अच्छी रहेगी। ये तो आईफोन सेवन प्लस का फीचर ले लिया है। और एक और एक, एक फीचर जो आईफोन सेवन प्लस से ये लोगों ने दिया है वो है पोर्ट्रेट मोड का। सो अगर आप फोटोज़ ये पोर्ट्रेट मोड में लेंगे तो आपको जो ब्यूटीफुल पीछे का बैकग्राउंड ब्लर इफेक्ट आ जाएगा ये। तो देखते हैं यार कैमरा कितना अच्छा रहता है। स्पेसिफिकेशंस तो पेपर पे काफ़ी अच्छे लग रहे हैं, dual rear facing camera four axis stabilization के साथ। और फ्रंट फेसिंग कैमरा में भी इंप्रूवमेंट की गई है। फ्रंट फेसिंग कैमरा 8 मेगापिक्सल का है और फ्रंट फेसिंग कैमरा से वीडियो हम 1080p तक शूट कर सकते हैं ये फ़ोन में। और जो डिज़ाइन के बारे में अगर हम बात करेंगे, जैसा आप देख सकते हैं इसके कर्व्स काफ़ी अच्छे हैं, 2.5D ग्लास दिया गया है, सो आगे और पीछे दोनों कर्व्ड रहेगा, सो आप पकड़ने के लिए काफ़ी कंफर्टेबल रहना चाहिए ये फ़ोन। और वैसे तो नॉर्मल चीज़ें इस फ़ोन में दी गई हैं, फिंगरप्रिंट स्कैनर, एनएफसी, वो सब तो दिया ही गया है। और स्पीकर के बारे में जब हम बात करेंगे, ये भी एक आईफोन सेवन के जैसा फीचर दिया गया है। नीचे तो एक स्पीकर दिया ही गया है, लेकिन ईयरपीस में भी स्पीकर है, सो डुअल स्पीकर सेटअप भी दिया गया है फ़ोन में। सो ये तो थे स्पेसिफिकेशंस। अब हम प्राइसिंग के बारे में बात करेंगे और इंडिया में कब ये आएगा उसके बारे में मैं कुछ बताना चाहता हूँ। यार अभी तो फ्रैंकली स्पीकिंग इंडिया का लॉन्च के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन नहीं है। जो जयमनी है Xiaomi से, मैंने उन्हें मैसेज किया था यार कुछ तो बता दो इंडिया में कब आएगा, लेकिन भाई बड़ा ही डिप्लोमेटिक आंसर आया। वो क्या है, we have nothing to share as of now. उसका मतलब ये लोग को भी पता नहीं है इंडिया में ये लोग कब लॉन्च करेंगे। वैसे तो चाइना में भी ये अभी अवेलेबल नहीं है। जो चाइनीज़ वेबसाइट्स हैं वहाँ मैं चेक कर रहा था और शिपिंग डेट जो है चाइना में वो कह रहे थे मई ट्वेंटियथ के आसपास है। सो अगर इंडिया में भी आएगा भी ये तो यार जून से पहले तो लगता नहीं कि ये आएगा। सो, यार जयमनी साहब कुछ तो बता देना था कब आएगा, हम थोड़ी बोल रहे थे कि फ्री में दो यार, छोट कल ही बोल देना था जून में आएगा, जुलाई में, जब भी, लेकिन we don't have anything to share. यार बड़े डिप्लोमेटिक आंसर्स देते हो आप लोग। और प्राइसिंग के बारे में अब बताऊंगा, ये चाइना की प्राइसिंग है।
भाई लोग। सो जो बेस वेरिएंट है हमारा छः जी बी रैम और सिक्सटी फोर जी बी स्टोरेज के साथ जो आता है, उसका जो युआन में प्राइसिंग है वो है टू फोर नाइन नाइन। अगर आप इसको इंडियन करेंसी में कन्वर्ट करते हैं तो करीबन पच्चीस हज़ार के आसपास आता है। तो यार ये Mi 5 से तो महंगा ही है, क्योंकि जो Mi 5 था उसका रेट थोड़ा कम था। तो अगर आप चाइनीज़ उसमें कन्वर्ट करते हैं तो भी पच्चीस हज़ार आता है। लेकिन यार इंडिया में जब आते हैं ये प्रोडक्ट, एग्जैक्ट जो चाइना का प्राइस है वैसा नहीं रहता, थोड़ा ज़्यादा रहता है। तो अगर इंडिया में लॉन्च भी होगा तो मेरे हिसाब से पच्चीस हज़ार से थोड़ा ज़्यादा रहेगा। क्या ट्वेंटी सेवन थाउजेंड रहेगा या ट्वेंटी एट, देखते हैं। और जो दूसरा वेरिएंट है one twenty eight G B storage के साथ आता है, वो है टू एट नाइन नाइन युआन का। सो करीबन ट्वेंटी नाइन थाउजेंड चाइनीज़ प्राइसिंग में। तो देखते हैं अगर Xiaomi कौन सा वर्जन लॉन्च करता है इंडिया में और कब लॉन्च करता है। और सिरामिक वर्जन भी है भाई, वो एक सॉर्ट ऑफ लिमिटेड वर्जन है। और चाइना में उसका दाम है टू नाइन नाइन, उसका मतलब करीबन तीस हज़ार के आसपास। मुझे तो नहीं लगता कि इंडिया में Xiaomi जो है सिरामिक वर्जन लॉन्च किए करेगा, क्योंकि जो Mi 5 का भी था सिरामिक वर्जन यार, उसके बारे में तो इंडिया में कुछ बात ही नहीं कर रहे थे लोग। तो देखते हैं Xiaomi कब लॉन्च करता है ये जो Mi 6 है इंडिया में, देखते हैं। और जब भी मुझे कुछ इन्फॉर्मेशन कॉन्क्रीट मिलती है यार Xiaomi India के ऑफिशियल से कब लॉन्च होएगा, क्या रहेगा, मैं आपको बता दूंगा। सो भाई लोग अभी के लिए तो बस इतना ही। ये मेरा हिंदी का चैनल है, अगर आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लो। सो बस अभी तो निकलता हूँ, फिर मिलेंगे।